Hello everyone, I am Nehal from WsCube Tech और आज के इस वीडियो में हम naive Bayes classifier algorithm के बारे में बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर में naive Bayes classifier algorithm क्या होता है। तो देखिए, जो आपका naive Bayes classifier है ये आपका एक machine learning algorithm है जो कि सुपरवाइज लर्निंग के ऊपर बेस्ड है। और ये आपका जो एल्गोरिदम है ये आपका क्लासिफिकेशन की जो टाइप्स रहते हैं वो वाली प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है। और ये जो आपका जो naive Bayes classifier algorithm है ये एक प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफायर है जिसमें वो क्या होता है, जो प्रेडिक्शन वो जो करता है वो on the basis of probability करता है। अब पहले यहाँ समझने की कोशिश करते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है। तो देखिए, हम कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे। तो जैसे सपोज मैंने एक कॉइन को टॉस किया है, ठीक है। अब यहाँ अगर मैंने कॉइन को टॉस किया और मैं अगर चाहती हूँ कि मुझे टेल चाहिए तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? तो देखिए, उसकी प्रोबेबिलिटी एग्जैक्टली फिफ्टी परसेंट होगी कि आधे परसेंट चांसेस होंगे कि या तो हेड आएगा या टेल आएगा आपका। तो यहाँ पर आपका सैंपल स्पेस क्या होने वाला है, यहाँ पर आपका एच और टी आपका यहाँ पर होने वाला है। अब सपोज अगर मैंने दो कॉइन्स यहाँ पर साइमल्टेनियसली अगर मैंने टॉस किया तो अब यहाँ पर क्या प्रोबेबिलिटी होगी? तो देखिए, उसके सैंपल स्पेस आप यहाँ पर देख रहे हैं, या तो हेड हेड हो सकता है, या हेड टेल आ सकता है, या टेल हेड आ सकता है, या टेल टेल आ सकता है। मतलब यहाँ पर आपका क्या होने वाला है, प्रोबेबिलिटी आपकी यहाँ पर वन बाय फोर होने वाली है। उसके बाद में एक और एग्जाम, उसके बाद में दूसरा हम एग्जाम्पल ले तो देखिए, सपोज मैंने अगर डाइस को अगर रोल किया है यहाँ पे और अगर मैं चाहती हूँ कि सिक्स जो डिजिट है वो आने की चांसेस कितनी है, उस, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो यहाँ पर उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होने वाली है, वन बाय सिक्स होने वाली है। क्योंकि यहाँ पर जो out of total possible possibilities कौन कौन सी है, यहाँ पर या तो वन हो सकता है, टू हो सकता है, तो आप सैंपल स्पेस में देख रहे हो वन से लेकर सिक्स तक यहाँ हो सकता है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी आपकी, वन बाय सिक्स होगी। और सिमिलरली अगर मैं दो डाइस अगर एट अ सेम टाइम अगर रोल करूँ तो उसकी क्या होने वाला है सैंपल स्पेस, तो आप, आप यहाँ देख रहे हैं कि उसके ये सब पॉसिबिलिटीज यहाँ पर आने वाले हैं। तो ये होता है आपका प्रोबेबिलिटी। तो आपका जो naive Bayes classifier algorithm होता है वो एक प्रोबेबिलिस्टिक क्लासिफायर होता है जिसके अंदर वो क्या करता है, जो प्रिडिक्शन करता है वो on the basis of probability of an object करता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं और बात करते हैं कि ये जो नाम है naive Bayes, इसका नाम इस तरीके से क्यों है naive Bayes, इसका क्या मीनिंग होता है। तो देखिए, ये जो naive Bayes है ये दो वर्ड से मिलके आपका बना हुआ है, पहला है नेव्स और फिर है बायस। तो नेव्स क्या बोलता है, तो नेव्स बोलता है it is called naive because it makes the assumption that all the attributes are independent of each other. मतलब naive Bayes क्या कर रहा है, जो भी अट्रीब्यूट्स या जो भी फीचर्स आप जो कंसिडर कर रहे हो वो हर इसको इंडिपेंडेंटली वो कंसिडर करता है। अब इस लाइन को, इस स्टेटमेंट को हम एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं।
जैसे कि हम एक ना कोई फ्रूट को हमें आइडेंटिफाई करना है, तो एक फ्रूट को आइडेंटिफाई करने के लिए उसके एट्रीब्यूट्स या उसके फीचर्स क्या हो सकते हैं, जैसे उसका हम कलर ले सकते हैं, उसका शेप ले सकते हैं और उसका टेस्ट। तो हमने यहाँ पर थ्री, तो हमने यहाँ पर क्या किया, तीन हमने फीचर्स ले लिए, कलर, शेप और टेस्ट। अब मैं ये बोल रही हूँ कि जो कलर है उसका वो फ्रूट का ग्रीन है, उसका जो शेप है वो ओवल है और जो उसका टेस्ट है वो है स्वीट। अब ऐसे फ्रूट का नाम बताओ जो इन फीचर्स के ऊपर बेस्ड है, तो इसके ऊपर बेस्ड है आपका वाटरमेलन। तो आप देख रहे हो जो फ्रूट है जिसका जो फीचर है वो ग्रीन है, ओवल है, उसका टेस्ट स्वीट है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वाटरमेलन। तो अब आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर ये जो फीचर्स है, यहाँ पर जो ये एट्रीब्यूट्स है, ये बेस एल्गोरिदम आपका naive Bayes algorithm आपका क्या बोलता है कि मैं हर ये जो फीचर्स है इनको मैं इंडिपेंडेंटली कंसिडर करूंगा, भले इनमें डिपेंडेंसी होने दो, और इन फीचर्स को इंडिपेंडेंटली कंसिडर करने के बाद ही मैं उस फ्रूट की प्रोबेबिलिटी बताऊंगा कि वो फ्रूट कौन सा है। जैसे इस केस में हमारा वाटरमेलन हो गया। तो ये होता है नेव्स। अब आपको ये स्टेटमेंट समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर हर फीचर आपका जो है वो इंडिपेंडेंटली naive Bayes कंसिडर करने वाला है। और जो सेकंड वर्ड है बेस, वो बेस इसलिए इसलिए बोला जाता है because ये आपके कौन से प्रिंसिपल के ऊपर डिपेंड है, ये आपका Bayes Therom यूज करता है। और अभी हम जस्ट देखने वाले कि Bayes Therom क्या बोलता है। तो अब आपको ये इसका समझ में आ गया कि Naive Bayes इसका नाम क्यों है, क्योंकि नेव्स मतलब क्या है कि वो हर फीचर को इंडिपेंडेंटली कंसिडर करेगा, और बेस इसलिए है क्योंकि वो Bayes Therom के ऊपर बेस्ड है। अब देखिए Bayes Therom को समझने से पहले हमें Conditional Probability क्या होती है वो हमें समझना पड़ेगा, और वो इसलिए समझना पड़ेगा क्योंकि जो आपका जो Naive Bayes classifier algorithm है वो आपका Conditional Probability के ऊपर वर्क करता है। ठीक है, तो अब हम Conditional Probability क्या होती है वो हम ये प्लेइंग कार्ड एग्जाम्पल से समझते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देती हूँ। तो देखिए आपके पास ना टोटल 52 कार्ड्स होते हैं और 52 कार्ड्स में आपके पास ना चार सूट्स होते हैं। और ये सूट्स किसे बोलते हैं, जो मैंने आपको फिगर में बताया है, ये हर्ट्स होते हैं, क्लब्स होते हैं, डायमंड्स होते हैं और स्पेड्स होते हैं। ठीक है, ये चार सूट्स होते हैं और ये हर सूट के अंदर आपके 13 कार्ड्स होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं आपके, एक होता है 2 3 4 5 6 7 8 9 10, जैक, क्वीन और किंग। तो ये आपके यहाँ पर 13 कार्ड्स हर एक सूट में होता है। तो जैसे कि मैंने लिखा है each of the 13 cards has all this 4 suits. ठीक है, अब यहाँ पर मैं एक आपको क्वेश्चन देती हूँ। अब क्वेश्चन ऐसा है कि if you pick a card from the deck, can you guess the probability of getting a king given the card is a spade? मतलब मैं ये बोल रही हूँ, क्या आप उसकी प्रोबेबिलिटी एक किंग की आप पता कर सकते हैं जबकि वो कार्ड जो है वो एज अ स्पेड है। मतलब मैंने यहाँ पर क्या किया, ये जो स्पेड मैंने जो लिखा है the card is a spade, ये ऑलरेडी कंडीशन दे दी है। ठीक है, तो यहाँ आपका डोमिनेटर क्या होने वाला है, यहाँ आपका डोमिनेटर 13 होने वाला है और न कि 52, क्योंकि आपने कंडीशन ऑलरेडी यहाँ दे रखी है कि the card is given as a spade over here. उसके बाद में आपका किंग कितने होते हैं, तो किंग आपका 1 होता है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी 1/13 which is equal to the 0.076। तो ये आपका Conditional Probability का एग्जाम्पल है। तो जब मैं आपको बोल रही हूँ तो ये देखिए जो आप यहाँ पर ये जो, अ, P of A dash B ये जो आप देख रहे हो, इसको आप प्रोनाउंस कैसे करते हो, इसको आप ऐसे रीड करते हो probability of A when given B. तो ये जो डैश आप देख रहे हो ये कंडीशन है आपकी, ठीक है, और जो कंडीशन के उस तरफ जो बी लिखा है वो ऑलरेडी गिवन है, वो ऑलरेडी अकर्ड है यहाँ पे। तो probability of king given that the card is already a spade, ठीक है, ये इसका प्रोनाउंसिएशन होता है। तो वही मैंने लिखा है probability of A occurring given that B has already occurred, ठीक है। तो यहाँ पर आपके दो इवेंट्स है, तो कौन से इवेंट्स है आपका, किंग एक इवेंट है और स्पेड एक इवेंट है, और जो किंग है आपका वो ए है, जो स्पेड है वो बी है, और बी जो है स्पेड है ये कंडीशन ऑलरेडी अकर्ड हो गई है, ये कंडीशन ऑलरेडी गिवन है, और आपको प्रोबेबिलिटी किसकी फाइंड करनी है, आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ ए की फाइंड करनी है, प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग की फाइंड करनी है, ठीक है। तो इसे बोलते हैं Conditional Probability. अब हम बात करते हैं कि Bayes Therom क्या बोलता है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला फ्रेंड्स कि जो Bayes Therom है वो आपकी Conditional Probability को प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करती है, और आपका Bayes Therom इस तरीके से जो आप यहाँ देख रहे हैं इस तरीके से आपका है। तो इसको आप रीड कैसे करते हैं, probability of A given B is equal to probability of B given A into the ratio of the probability of A and B, ठीक है। और जैसे कि मैंने बोला ये ए और बी आपके इवेंट्स हैं, ठीक है, और ये जो डैश है ये आपका कंडीशन होता है, या आप इसको गिवन भी बोल सकते हैं कि ये जो आपका बी रहता है ये ऑलरेडी गिवन रहता है या ऑलरेडी अकर्ड होता है, और आपको probability of A find out करनी होती है। तो ये आपका Bayes Therom है। अब इस Bayes Therom में हम क्या करते हैं, जो अभी जो हमने प्लेइंग कार्ड्स का एग्जाम्पल लिया है उसकी हम यहाँ पर प्रोबेबिलिटीज हम यहाँ पर डालते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटीज है वो इस तरीके से है। ये तो आपका Bayes Therom हो गया। आपकी probability of spade with respect to the king आपकी क्या है, 1/4 है। प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग आपकी क्या है, 1/13 है। प्रोबेबिलिटी ऑफ स्पेड क्या है, 1/4 है। और मैंने ये, ये वाला जो Bayes Therom है इसके अंदर जो इवेंट्स है वो मैंने रिप्लेस कर दिया हमारे एग्जाम्पल से किंग और स्पेड। तो यहाँ पर देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग हमें फाइंड आउट करनी है, जबकि हमारी condition of spade already given है या अकर्ड हो गई है, और इज इक्वल टू क्या बोल रहा है, probability of spade given king into the ratio of the probability of the king and the spade over here. और ये अगर मैंने वैल्यूज यहाँ पर, अ, सब्सटीट्यूट करने के बाद में मुझे क्या प्रोबेबिलिटी मिल रही है, 0.076। तो ये जो आंसर है दैट इज सेवन सिक्स ये आपकी प्रोबेबिलिटी है of getting a king when the card is a spade over here. तो अब आपको ये बेस थ्योरम, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये क्लियरली समझ में आ गया होगा। ये Conditional Probability के ऊपर वर्क करता है और हमने ये भी देख लिया कि Conditional Probability किसे बोलते हैं। ठीक है, अब हम ये देखते हैं कि जो बेस, Naive Bayes जो एल्गोरिदम है ये आप कहाँ का यूज कर सकते हो। तो जो फर्स्ट Application है वो है आपका फेस रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर। तो आप ये जो Naive Bayes classifier है ये आप यूज कर सकते हो फेस रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर के अंदर in order to identify the face of a person. तो यहाँ पर जो फीचर्स आप कंसिडर कर सकते हो वो आप कर सकते हो कि the location of the eyes, फिर नोज, फिर माउथ, इस तरीके से। उसके बाद में जो सेकंड एग्जांपल है वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हो वेदर फोरकास्ट के अंदर। ठीक है, तो Naive Bayes जो क्लासिफायर एल्गोरिदम है वो उसकी मदद से आप वेदर की फोरकास्टिंग के बारे में पता लगा सकते हो कि वेदर आपका क्लाउडी है या विंडी होने वाला है या रेनी होने वाला है या हैवी स्नोफॉल होने वाला है। उसके बाद में जो नेक्स्ट Application है Naive Bayes का वो आप यूज़ कर सकते हो न्यूज़ कैटेगराइजेशन में। तो जैसे कि हमारा गूगल न्यूज़ है तो वो आपका Naive Bayes classifier use करता है आपकी न्यूज़ को क्लासीफाई करने के लिए कि भाई वो न्यूज़ पॉलिटिकल है कि वर्ल्ड न्यूज़ है, इस तरीके से। उसके बाद में Naive Bayes classifiers की मदद से आप अपने न्यूज़ आर्टिकल्स में भी आप क्लासीफाई कर सकते हो बेस्ड अपॉन कौन कौन से फीचर्स, जैसे कौन जो न्यूज़ टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजीज में आप डाल सकते हो, जो न्यूज़ पॉलिटिक्स है या स्पोर्ट्स है। तो इस तरीके से आप न्यूज़ कैटेगराइजेशन के अंदर आप Naive Bayes classifier algorithm का यूज़ कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे, हम अब इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे। तो हम सीधा हमारे जुपिटर नोटबुक के ऊपर चलते हैं। तो हम यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के ऊपर है और सबसे पहले हम क्या करेंगे, पांडास लाइब्रेरी को इंपोर्ट करेंगे। तो हम करेंगे इंपोर्ट पांडास एस पी डी, ठीक है। और जो डेटा सेट हम यूज़ करने वाले हैं, तो मैं पहले डेटा सेट यहाँ लोड करती हूँ, उसके बाद में मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ जो डेटा सेट मैं यूज़ करूँगी तो मैं लिखूंगी P D dot read C S V, मैं लिखूंगी P D dot read C S V और उसके बाद में मुझे लोकेशन कॉपी करना पड़ेगा। तो मेरे डेस्कटॉप पे ये रखा है जिसका नाम है सोशल नेटवर्क एड्स। तो मैं इसके प्रॉपर्टीज़ में जाती हूँ और यहाँ से मैं इसका लोकेशन कॉपी कर लेती हूँ और सिंपली यहाँ जाके इसको पेस्ट कर देती हूँ। और उसके बाद में मुझे इसका फाइल नेम भी मुझे कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ मैंने इसको पेस्ट कर दिया है और इसको लिख देती हूँ मैं डेटा सेट।
और अब अगर मैं आपको मेरा डेटा सेट बताऊँ तो देखिए ये इस तरीके का डेटा सेट है। तो ये डेटा सेट क्या है, ये एक सोशल नेटवर्क एड्स का एक सी एस वी फाइल है यहाँ पे। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है कि जैसे आपका सोशल मीडिया जो रहता है तो वहाँ पर जैसे कि ना लिंक्स आते हैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स के रिलेटेड कि हमारा ये प्रोडक्ट आप परचेस करिए या एडवर्टाइजमेंट होता है। तो यहाँ पर ये डेटा ये बोल रहा है कि जैसे पर्टिकुलर जैसे आप यहाँ पर फीचर्स देख रहे हो कि user ID, gender, age, estimated salary, तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो भी वो जो सोशल नेटवर्क जो, जो साइट्स थी उसके ऊपर जो प्रोडक्ट्स के जो एडवर्टाइजमेंट्स आ रहे हैं तो वो एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करके कितने यूजर्स ने उनका प्रोडक्ट परचेस किया है और कितनों ने नहीं किया है, इस तरीके का ये डेटा सेट है। तो जैसे यहाँ पर फर्स्ट वाला है, जैसे ये मेल है, इसकी 19 इयर्स इसकी एज है, इसकी एस्टिमेटेड सैलरी 19,000 है, तो इसने क्या किया, इसने परचेज नहीं किया, जीरो स्टैंड्स फॉर कि परचेज नहीं किया है। जबकि आप यहाँ देख रहे हो तो यहाँ पर ये फीमेल है, इसकी एज 46 इयर्स है, इसकी सैलरी अराउंड अबाउट 41,000 है, क्योंकि ये एस्टिमेटेड सैलरी है, तो इसने परचेज किया है। One stands for purchase and zero stands for not purchased. और यहाँ पर आप जो ये जो परचेज आप देख रहे हो तो यहाँ पर बेसिकली बस दो ही क्लासेस है कि परचेज्ड या नॉट परचेज। तो ये क्लियरली आपका क्लासिफिकेशन आपका प्रॉब्लम है। और जैसे कि मैंने आपको बोला जो naive Bayes है आपका क्लासिफिकेशन एल्गोरिदम्स के लिए आपका यूज किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ हमें क्या करना है, ये तो हमारा डेटा सेट है, ठीक है। अब सबसे पहले हमें यहाँ पर क्या करना है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल को हमें सेपरेट आउट करना है। तो देखिए यूजर आईडी की हमें कोई आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है, तो अब यूजर आईडी तो हम नहीं लेने वाले हैं। तो बात करते हैं अब इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स की। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स आपके कौन से हो जाएंगे, जेंडर, एज और एस्टिमेटेड सैलरी, ठीक है। ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स है जो हम कैप्स लॉक एक्स में डाल देंगे। और जो आपका जो टारगेट वेरिएबल है, जो परचेज्ड है, येस या नो, ठीक है, 0 एंड 1, तो ये हमारा क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि डिपेंडेंट है इन फीचर्स के ऊपर, ठीक है। तो हम यहाँ लेते हैं x is equal to, यहाँ लिखते हैं डेटा सेट और आईलॉग, और उसके बाद में यहाँ पर इस तरीके से हम लिखते हैं ऑल द रोज, और इस तरीके से हम क्या लिखते हैं वन टू थ्री, मैं इस तरीके से भी लिख सकती हूँ, तो वन टू थ्री इस तरीके से मैंने लिख दिया, ठीक है। अब मैं अगर आपको एक्स बताऊँ तो देखिए मेरा जेंडर, एज और एस्टिमेटेड सैलरी यहाँ पर आ गया है। बट मुझे क्या करना है ना, मुझे एरे बनाना है इसका, ठीक है, मुझे सिर्फ वैल्यूज चाहिए, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, डॉट वैल्यूज, ठीक है। और अब मैं अगर आपको एक्स बताऊँ तो देखिए ये इस तरीके का मेरा एरे आ गया है, ठीक है। और सिमिलरली मैं अपना जो डिपेंडेंट वेरिएबल है वाई, वो भी मैं ऐसे कर देती हूँ, तो मैं लिखती हूँ डेटा सेट डॉट आईलॉग और उसके बाद मैं यहाँ पर रेंज दे देती हूँ ऑल द रोज। और मैं अगर नेगेटिव इंडेक्सिंग की बात करूँ तो मैं इस, अगर मुझे लास्ट वाला चाहिए तो मैं इसे माइनस वन भी लिख सकती हूँ, तो मैंने यहाँ पर माइनस वन लिख दिया। और इसको भी मुझे एक एरे चाहिए तो मैंने डॉट वैल्यूज लिख दिया। और अगर मैं आपको वाई बताऊँ तो देखिए इस तरीके का मेरा ये जो कि परचेज्ड किया है या नहीं किया है, इस तरीके का मेरा ये एरे यहाँ पर आ गया है।
अब जो यहाँ पर आप देख रहे हो कि मेरा जो एक्स वेरिएबल है, ठीक है, यहाँ पर ये जो है जो फर्स्ट कॉलम है दैट इज योर जीरो इंडेक्स, तो यहाँ पर आपका क्या है, स्ट्रिंग है, ठीक है, मेल और फीमेल। मुझे इसको क्या करना है, मुझे इसको एनकोड करना है जीरो एंड वन के अंदर, और उसके लिए मैं क्या यूज करूंगी, लेबल एनकोडर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगी from sklearn dot pre processing import L capital label encoder, ठीक है। और लेबल एनकोडर इसका ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, ठीक है, जैसे हमने ले लिया एल ई, ठीक है। और उसके बाद में मुझे क्या पर क्या यूज करना है, फिट ट्रांसफॉर्म यूज करना है, तो L E dot fit transform, और किसको मुझे करना है, मुझे एक्स ये वाला जो है एक्स के जीरो इंडेक्स को करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी, X of all the rows, और यहाँ पर लिखूंगी जीरो इंडेक्स। और हमने गलती ये कर दी कि हमारा जो एक्स है वो हमारा कैप्स लॉक है, ठीक है, फाइन। और इसको मैं बेसिकली क्या करती हूँ, इसको इस वेरिएबल में डाल देती हूँ, ठीक है। तो मैं कैप्स लॉक एक्स लिखती हूँ, ठीक है। और अब मैं अगर आपको मेरा एक्स बताऊँ तो देखिए हमने सक्सेसफुली वो जो मेल और फीमेल जो स्ट्रिंग्स फॉर्मेट में था उसको हमने एनकोड कर दिया है जीरो एंड वन में। तो वो जो वन है, one stands for your male and zero stands for your female over here, ठीक है, फाइन। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, जब हमने इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल को सेपरेट आउट कर लिया है, अब हमें क्या करना है, अब हमें हमारे डेटा सेट को स्प्लिट करना है, ठीक है, टेस्टिंग और ट्रेनिंग के अंदर। और उसके लिए हम क्या करते हैं, हम train underscore test underscore split ये वाला मेथड हम यूज करते हैं। तो मैं वही इंपोर्ट करने वाली हूँ from sklearn dot model selection import train underscore test underscore split. उसके बाद में ये train underscore test underscore split के अंदर मुझे मेरा इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल डालना है और यहाँ पर मुझे अपना टेस्ट साइज डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ जीरो पॉइंट टू, मतलब कि मैं क्या कर रही हूँ एटी ट्वेंटी रेशो के अंदर मेरा डेटा सेट को मैं डिवाइड कर रही हूँ। तो एटी परसेंट जो मेरा डेटा है वो मेरा यूज़ किया जाएगा मेरे मॉडल को ट्रेन करने के लिए, और जो रिमेनिंग ट्वेंटी परसेंट है वो यूज़ किया जाएगा मेरे मॉडल को टेस्ट करने के लिए। और सिंपली मुझे इस लाइन से मुझे क्या मिलने वाला है, मुझे X train, Y train, X test और वाई टेस्ट मुझे यहाँ से मिलने वाला है। तो मैं सिंपली यहाँ से जाके ये कॉपी पेस्ट करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ से ये कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पर हमारा डबल इक्वल टू लग गया, फाइन। और अब मैं अगर आपको लेंथ बताऊँ मेरी एक्स ट्रेन की और इसकी लेंथ बताऊँ एक्स टेस्ट की, तो देखिए 320, तो हम क्या करेंगे 320, यहाँ पर आप देख रहे हैं टोटल हमारा कितना है 400 हमारे रोज है यहाँ पर, तो उसमें से हमारा जो 320 है दैट इज योर 80%, वो हम ट्रेन करने के लिए यूज़ करेंगे हमारे मॉडल को, और जो हमारा जो रिमेनिंग जो 80% जो सैम्पल्स है वो हम टेस्ट करने के लिए यूज़ करेंगे। ठीक है, तो अब हमने सक्सेसफुली हमने हमारा डेटा भी हमने स्प्लिट कर लिया है। ठीक है, अब इसके बाद में मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पर Naive Bayes मॉडल को क्रिएट करना है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें Naive Bayes मॉडल को क्रिएट करना है। तो देखिए Naive Bayes के अंदर मल्टीपल क्लासेस है, तो जो क्लास हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं वो हम यूज करने वाले हैं गॉसियन क्लासिफायर। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिखने वाली हूँ from sklearn dot naive Bayes import, और आपका यहाँ पर जी कैपिटल होगा, that is your Gaussian classifier. ठीक है, अब ये गॉसियन क्लासिफायर का मैं ऑब्जेक्ट बना लेती हूँ। तो ये हमारा मॉडल होने वाला है, तो मैं इसको मॉडल नाम दे देती हूँ। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे मेरे मॉडल को ट्रेन करना है। तो मैं कैसे ट्रेन करती हूँ, फिट मेथड का यूज करके। तो मैं लिखूंगी मॉडल डॉट फिट और मैं लिखूंगी एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन। तो X train and your Y train. ठीक है, तो अब मेरा जो मॉडल है वो ट्रेन हो चुका है। ठीक है, और ये पूरी तरीके से रेडी है प्रिडिक्शंस करने के लिए। और प्रिडिक्शंस करने के लिए मैं कौन सा मेथड यूज़ करूँगी, मैं यूज़ करूँगी प्रिडिक्ट, और यहाँ पर पास करूँगी मेरा एक्स टेस्ट। तो देखिए इसने इस तरीके से प्रिडिक्शंस कर दिया है। अब मैं यहाँ पर अगर एक्स टेस्ट आपको बताऊँ यहाँ पे, तो देखिए ये हमारा एक्स टेस्ट है। ठीक है, और मैंने जैसे कि आपको यहाँ बताया था कि आपका जो वन स्टैंड्स फॉर मेल है और ज़ीरो आपका फीमेल के लिए यूज़ किया है। ठीक है, और अगर मैं यहाँ आपका बताऊँ तो यहाँ पर ये परचेस्ड किया है या नहीं किया है। तो जैसे मैं अगर आपको यहाँ लिख दूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, तो यहाँ पर one stands for male, zero stands for female, और यहाँ पर आपका है अगर परचेस किया है तो वन और नॉट परचेस्ड है तो ज़ीरो है। तो जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो जो फर्स्ट वाला रिकॉर्ड है हमारा, तो उसमें क्या है, आपका ये मेल है, इसकी एज थर्टी एट है, फिफ्टी वन थाउजेंड इसकी एस्टिमेटेड सैलरी है, तो इसने परचेज नहीं किया है। फिर जो सेकंड है, जो फीमेल है, जो फिफ्टी एट ईयर्स की है, इसकी एक लाख के अराउंड अबाउट सैलरी है, तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने परचेस किया है, ठीक है। लाइकवाइज ये थर्ड वाला भी जो है, जो कि ये फीमेल है, 47 इयर्स की है, 1,13,000 इनकी एस्टिमेटेड सैलरी है, इन्होंने भी परचेस किया है। तो इस तरीके से हमारा ये प्रेडिक्शंस आ गए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हमारे मॉडल का हम स्कोर चेक कर लेते हैं। तो हम लिखेंगे मॉडल डॉट स्कोर और यहाँ पास करूंगी मैं एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट। तो देखिए हमारे मॉडल का आ, क्या स्कोर आ रहा है, 87.5% आ रहा है, ठीक है। एक्यूरेसी हमारी आ रही है 87.5, ठीक है। तो सिमिलर मतलब आप आ, ये आपको पता ही होगा, ये स्कोर आप कैसे, ये जो भी स्कोर आता है इसको इंटू हंड्रेड करते हैं तब जाके हमारा वो स्कोर आता है, ठीक है। तो इट इज़ 87.5% accuracy, ठीक है। तो इस तरीके से हमने naive Bayes classifier algorithm हमने इम्प्लीमेंट करके देख लिया है, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगले वीडियो में मिलते हैं।